अगर आप भी आलू की वही बोरिंग सब्ज़ी खा के बोर हो गए हैं ना, तो इस आलू की सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि आज हम बनाएंगे अचारी आलू बहुत ही नए तरीके से। खाने में ये आलू आपको बहुत पसंद आएंगे और इसमें इतने सारे फ्लेवर्स हैं कि जैसे ही आप इसे खाएंगे आपके मुंह में होगा फ्लेवर का धमाका। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। बनाना बहुत ही आसान है, बिल्कुल भी मिस ना करें। रेसिपी तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिए हैं तीन medium साइज़ के आलू। आलू अगर थोड़े लंबे साइज़ में होंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, मतलब इसके जो कट निकल के आएंगे वो बहुत अच्छे निकलेंगे। इनमें हम ऐसे कट्स निकालेंगे जैसे French fries में होते हैं। तो आलू को छिलका निकाल के अच्छे से धोकर इस तरह से आपको काट लेना है। यानी एक आलू के आपको पहले चार हिस्से करने होंगे इस तरीके से और फिर इसे लंबा लंबा कट कर लेना है जैसे French fries होता है। जितना लंबा कट होंगे उतना ही अच्छे दिखेंगे। इस तरीके से हम कट कर लेते हैं। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन इस तरीके से सब्जी ना खाने में और दिखने में दोनों में ही बहुत अच्छी लगती है। नहीं तो आप अपने पसंद से भी आलू कट कर सकते हैं। ये देखिए, हमने आलू को एकदम French fries के पीसेस में की तरह काट लिया है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप में। इधर हमें मसाला तैयार करना होगा। मसाला बनाने के लिए आपको लेनी है पीली वाली सरसों। ये अचारी आलू है तो पीली सरसों अगर आप डालेंगे तो बहुत ही अच्छा अचार का फ्लेवर आएगा इस रेसिपी में। फिर आपको थोड़ी सी काली मिर्च डाल देनी है। इसी के साथ डाल देते हैं धनिया। सूखा वाला जो ड्राई धनिया होता है उसके दाने आपको डालने हैं। फिर आपको डाल देना है इसमें जीरा। थोड़ा सा जीरा इस टाइम पे डाल देंगे। फिर हल्दी डाल देते हैं इसी में। तो जो मसाला वगैरह हमें जो भी डालना है हम इसी में ऐड कर देंगे। इसी के साथ डाल देते हैं थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर। आप चाहें तो काश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। फिर आपको इसमें डाल देना है एक तेज़पत्ता तोड़कर, ताकि ये अच्छे से पिस जाए। इसी के साथ हम इसमें डाल देते हैं सूखी वाली लाल मिर्च। दो लाल मिर्च डाली है मैंने। अगर आपको ज़्यादा तीखा नहीं चाहिए तो आप एक ही डाल सकते हैं या स्किप भी कर सकते हैं। फिर हम इसे अच्छे से पीसेंगे। थोड़ा सा हमें दरदरा ही रखना होगा, बहुत ज़्यादा दरदरा नहीं, लेकिन थोड़ा सा दरदरा रखेंगे ना तो सब्जी का टेक्सचर बहुत अच्छा आएगा। ये देखिए, बिल्कुल फाइन नहीं है, बस हल्का सा दरदरा पाउडर है। तो ये देखिए मसाला हमारा तैयार है। अब बढ़ते हैं सब्ज़ी बनाने के लिए। सब्ज़ी बनाने के लिए कढ़ाई में हम डाल देते हैं ऑयल। तो आपको सरसों के तेल का इस्तेमाल करना है। अचारी आलू हैं तो सरसों का तेल ही आप यूज़ करें। फिर आपको इसमें थोड़े से डाल देनी है kalonji. अचार वगैरह में हम kalonji का इस्तेमाल करते हैं तो वो हम सारी वैसी ही चीज़ें डालेंगे जिससे कि इसका जो फ्लेवर है एकदम अचार जैसा हो इस सब्जी का। फिर आपको आलू डाल के एक बार फ्राई कर लेना है। दो मिनट के लिए आप इसे फ्राई कर लें आलू को, इससे इनमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। फिर आपको बाकी की चीज़ें ऐड करनी है। तो सबसे पहले आपको ये मसाला डाल देना है जो हमने प्रिपेयर करके रखा हुआ है। मसाला डालने के बाद थोड़ी सी हींग भी डाल देते हैं इसमें। अब आपको इसको अच्छे से चला लेना है। पानी वगैरह भी कुछ नहीं डालेंगे, पहले इसे लो फ्लेम करके आप चला लें ताकि मसाला जो है जले नहीं। और आलू को भी आपको बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। ये देखिए अच्छे से हमने मिक्स कर लिया। फिर इसमें हल्का सा पानी जाएगा। इस सब्जी में बहुत ज़्यादा आपको पानी वगैरह नहीं डालना है, थोड़ा सा ही पानी डालें ताकि मसाला चिपके नहीं बर्तन में। और एक बार मिक्स कर देंगे। इसके बाद हम इसे ढक के पकाएंगे। तो उससे पहले मैं नमक भी डाल देती हूँ ताकि ये जल्दी सॉफ्ट हो जाए। इस रेसिपी में ना आलू आपको ज़रूरत से ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करने हैं। आलू आपको ना एट्टी परसेंट ही पकाने होंगे, तभी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो नमक डाल दिया हमने। अब बस आप इसे दस मिनट के लिए ढक दें लो फ्लेम पे।
ये देखिए, दस मिनट से ज़्यादा नहीं हम इसे पकाएंगे क्योंकि इसमें पानी ज़्यादा नहीं है, नहीं तो जल सकता है। इसके बाद आपको डाल देनी है थोड़ी सी अदरक, फ्लेवर के लिए सारी चीज़ें हम डालेंगे। साथ ही में हरी मिर्ची डाल देते हैं। इसी के साथ जाएगी प्याज। प्याज वगैरह आपको बाद में ही डालनी है। तो एक medium साइज़ की प्याज को ऐसे डाल दे रफली कटा हुआ। फिर आपको डाल देना है टमाटर, क्यूब्स में कटे हुए टमाटर और क्यूब्स में ही कटी हुई हम यहाँ पे तीनों कलर की शिमला मिर्ची का इस्तेमाल करेंगे। अगर आपके पास तीनों कलर वाली नहीं है तो सिर्फ हरी वाली भी आप ऐड कर सकते हैं। और अच्छे से पहले आपको इसे चला देना है। अब आप सोचेंगे ये सारी चीज़ें हमने बाद में क्यों ऐड करी, इनसे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है जब भी आप ये सब्ज़ी खाएंगे। इसे हम कवर करेंगे और दो मिनट के लिए और पकाएंगे ताकि जितनी भी हमने चीज़ें ऐड की हैं ना वो भी थोड़ी सी पक जाए और उनका जो फ्लेवर है वो भी आ जाए आलू के अंदर। ये देखिए इस टाइम पे हमने अच्छे से पका लिया। फिर आपको इसमें थोड़ी सी Sugar डाल देनी है लास्ट में। Sugar हमने इसलिए डाली है ताकि सारी चीज़ें जो हैं बैलेंस हो जाएं। और एक छोटा चम्मच डाल देते हैं मैंगो पिकल, ये आम का अचार है। अगर आपके पास रेडीमेड आम का अचार है तो उसका मसाला भी ऐड कर सकते हैं। ये मेरा घर का ही बना हुआ अचार है। अचार के जो लच्छे होते हैं ना वो है आम के। फिर आपको इसमें धनिया डाल देना है। तो थोड़ा सा अगर आपके पास घर में अचार पड़ा है तो उसका मसाला डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और धनिया लास्ट में डाल के मिक्स कर लें। और ये सब्ज़ी हमारी बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं दिखने में ही काफ़ी इंटरेस्टिंग है। यकीन मानिए जब आप इसे खाएंगे ना तो आपके मुंह में होगा फ्लेवर का धमाका। ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ कितना ये गल चुका है। तो ये एटी परसेंट गल गया है, इतना ही आपको सॉफ्ट करना है, बहुत ज़्यादा भी सॉफ्ट नहीं करना है, नहीं तो वो टेस्ट और टेक्सचर चला जाएगा। तो ये लीजिए हमारे अचारी आलू बिल्कुल तैयार हो गए हैं। अच्छी बात तो यह है कि आप इसे लंच बॉक्स में भी पैक करके दे सकते हैं क्योंकि ये रेसिपी है ड्राई। अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं वो भी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।
वीडियोस पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक शेयर ज़रूर किया करें और आपके इस सपोर्ट के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। अभी के लिए बाय।